नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित कुमार, आप देख रहे हैं Forensic Tech यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो हम जानने वाले हैं CTF के बारे में। CTF से हम एक लैब सॉल्व करेंगे या फिर आप कह सकते हैं कि मशीन सॉल्व करेंगे। अब ये मशीन कैसी हो सकती है, CTF के बारे में अगर नहीं जानते तो इसका मतलब ये होता है capture the flag. एक आपको आईपी मिलती है, उस आईपी में आपको एक मशीन मिलती है, वो मशीन वर्नेबल होती है। वो मशीन कुछ भी हो सकती है, डायरेक्टली एक सॉफ्टवेयर हो सकता है या फिर एक Website हो सकती है। तो उस Website या फिर उस सॉफ्टवेयर में एक कमी होगी, उस कमी को हैक करना होगा और उस कमी को हैक करने के बाद, उस कॉम्प्रोमाइज़ करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, क्या फ्लैग मिलेगा, फ्लैग को कैप्चर करना होगा। वो कहीं भी हो सकता है, आपकी पूरी फाइल में, आपकी पूरी लिस्ट में कहीं भी हो सकता है। तो आपको फ्लैग कैप्चर करना है और फ्लैग का जो पासवर्ड होगा या फिर आप कह सकते हो फ्लैग एक हैश वैल्यू में हो सकता है, कुछ भी वैल्यू में हो सकता है। तो वो कैप्चर करना पड़ेगा आपको फ्लैग और उस मशीन को सॉल्व करना पड़ेगा। तो चलिए जानते हैं कैसे हम सॉल्व करते हैं किसी भी CTF को। स्टार्टिंग टाइम क्या होता है और आपके पास कितना टाइम हो सकता है। अगर आप कोई वर्नेबल मशीन ले रहे हैं, जैसे कि आप ट्राई हैक मी पे ले रहे हैं या हैक द बॉक्स ले रहे हैं, तो उन सब में क्या होता है कि बेसिकली कुछ टाइम मिलता है आपको एक घंटे का। एक घंटे के अंदर आपको ये लैब सॉल्व करनी होती है। अगर आप मशीन डाउनलोड कर रहे हैं गूगल से तो उसमें क्या होता है, मैं आपको सॉल्व एक एग्जांपल दिखा देता हूँ मैं आपको। जैसे कि मैं Website पे जाता हूँ और ट्राई हैक मी की एक Website में ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे ट्राई हैक मी इसके एक लैब ओपन कर लेता हूँ। वहाँ पे दिखाता हूँ कि आपको कितने आवर का टाइम मिलता है और आपको आईपीज़ मिलती हैं। आप चाहे तो इस Website से प्रैक्टिस कर सकते हैं और आप चाहें तो एक, एक और Website है वल्न हब, वल एच यू बी हब। इस Website से आप मशीन, रिटायर मशीन या फिर वर्नेबल मशीन उसको डाउनलोड कर सकते हैं, अपने वी एम वेयर में उसको अपलोड कर सकते हैं और वहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं, ओ एस सी पी का सीख सकते हैं। तो ये हमारी ट्राई हैक मी का स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे मुझे लॉगिन करना पड़ेगा शायद। पहले बता दूं, मैं ट्राई हैक मी पे प्रैक्टिस नहीं करता हूँ, मैं वर्नेबल मशीन डाउनलोड करता हूँ सिंपल से और उसको वीएम में डाल के उसकी आईपी लेके फिर उस पर काम किया जाता है हमारा। इसमें क्या है, आपको एक सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। बेसिकली सारी मशीन आपको फ्री नहीं मिलेंगी, कुछ मशीन्स जो होंगी वो आपको फ्री मिलेंगी और वो आपको सॉल्व करनी है, आप सॉल्व कर सकते हैं। ईजी होती है, ज़्यादा नहीं होता कुछ हार्ड वार्ड। इसको मैं ओके कर लेता हूँ, इसको लॉग इन कर देखता हूँ कितना टाइम लगता है। ओके, तो इसने ट्रैफिक लाइट मांगी है, हम दे देते हैं इसको ट्रैफिक लाइट। ओके, हो गया। मोटरसाइकिल, ये तो कार है, मोटरसाइकिल थोड़ी ना है। तो चलिए हम इसे लॉगिन कर लेते हैं। हाँ, हम यहाँ पे लॉगिन कर रहे हैं। ये बहुत टाइम लेता है बेसिकली स्टार्टिंग में, मैं तो इसको मतलब यूज़ करना ही बंद कर दिया है। यहाँ पे आप यहाँ पे जा सकते हैं, लर्न पे जा सकते हैं। लर्न पे आप क्लिक कीजिए और ये थोड़ा स्लो चल रही है, पता नहीं क्यों, I don't know क्यों स्लो चल रही है। यहाँ पे लर्न पे क्लिक करिए, यहाँ पे प्रैक्टिस का ऑप्शन आएगा। प्रैक्टिस के ऑप्शन पे आपको बहुत सारी वल्नरेबल मशीन्स मिलेंगी, आप चाहे तो इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। और जन सर्च, यहाँ पे सर्च का ऑप्शन आ रहा है, सर्च में आप कर सकते हैं। और यहाँ पे आप मशीन सॉल्व कर सकते हैं, जो आपको चाहिए वो मशीन आप सॉल्व कर सकते हैं, जो कि आपको फ्री सब्सक्रिप्शन या फिर कोई सब्सक्रिप्शन मिल रही नहीं मिल रही है, फ्री में मिल रही है, वो आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ से आप कर सकते हैं। एक आवर का आपकी लिमिट होगी। अगर आप जैसे मान लो लर्न साइबर सिक्योरिटी लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे, और इसको मैं ओपन करना चाहता हूँ, तो आप क्या कर सकते हैं, इसके वीपीएन से कनेक्ट हो सकते हैं। और बेसिकली यहाँ पे एक ऐड टू our machine होगी, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक आईपी मिल जाएगी। एक घंटे की आपको टाइम मिलेगा, एक घंटे के आप सॉल्व कर सकते हैं। और ये वल्न हब क्यों खुल गया ये वाली चीज़, हाँ तो ये भी by vuln hub, vulnerable machines by vuln hub. तो देखते हैं यहाँ पे बहुत सारी मशीनें मिलती हैं यार, आप इसको सॉल्व कर सकते हो आराम से, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। आपके पास एक आईपी आ जाएगी, उस आईपी से आप कर सकते हो। जैसे आप वीएम में स्टार्ट कर रहे हो तो यहाँ देखो बहुत सारी मशीनें आप सॉल्व कर सकते हो, अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। तो ठीक है, ये सब तो हो गया हमारा CTF, कहाँ से हम मशीनें ढूंढें। अब स्टार्ट करते हैं हम अपना एक्चुअल CTF। हमें एक आईपी मिली है, मान लो ये आईपी है हमारी, और इस आईपी में हमें क्या करना है, एनुमरेशन करना है, स्कैनिंग करनी है, इंफॉर्मेशन गैदरिंग करनी है, और भी इस मशीन को हैक करके देखना है कि बेसिकली हैक कैसे हो रही है। ठीक है, ये सब हमें करना है। तो हमारे पास ये है, बस आईपी मिली है और इसका नाम है किंग Vegita. Vegita आप जानते ही होंगे अगर आपने ड्रैगन बॉल जी देखा है। मैं ड्रैगन बॉल जी का बहुत ज़्यादा फ़ैन हूँ। ड्रैगन बॉल जी हो गया और हमारा शिनचैन हो गया, डोरेमोन हो गया, आयरन मैन हो गया, ये सब मैंने बहुत देखा है, बहुत, मतलब अभी भी देखता हूँ लिटरली, अभी भी मैं मिस्टर बीन देखता हूँ। इतना बड़ा होने के बाद भी मैं मिस्टर बीन देख रहा हूँ, शिनचैन देख रहा हूँ, बस ऐसे ही मज़ा आता है यार कार्टून देखने में। तो ये ये मेरे को मशीन मिल चुकी है। अब मशीन पे हमें क्या करना है, सबसे पहले इंफॉर्मेशन गैदरिंग करनी है। हमें ऐसे तो पता चल नहीं रहा है, या फिर अगर आप थोड़े से, आपको थोड़ा एक्सपीरियंस होगा तो आप सीधा रोबोट डॉट टी एक्स टी कर सकते हो। इसमें भी हमें मिला कि फाइंड मी, मतलब कि इसके आगे कुछ हो सकता है फाइंड मी। तो सबसे पहले हम चला लेते हैं इसमें एन मैप।
एनमैप चलाते हैं और हम आईपी चेक करते हैं, आईपी से हमें क्या क्या पोर्ट्स मिलते हैं। और ये हमारे पास एक डायरेक्टरी दे दी है शायद रोबोट डॉट टी एक्स टी में, इसको भी देख लेते हैं फाइंड क्या होता है हमें। तो यहाँ पे फाइंड में एच टी एम एल मिल गया है। ओके, इसके अंदर आ जाते हैं, Vegita वन, बस कुछ नहीं है। अच्छा एक सेकेंड, इसके अंदर हम सोर्स कोड में भी देख सकते हैं क्योंकि सोर्स कोड में भी बहुत कुछ छुपा के रखते हैं ये लोग। ओके ओके, यहाँ तो मतलब सोर्स कोड में कुछ है नहीं, तो हम Vegita वाले में आ जाते हैं, देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। किंग Vegita यहाँ पे है कुछ नहीं, कंट्रोल ए करता हूँ सब सेलेक्ट हो जाए, कुछ टेक्स्ट छूटे ना, नहीं है। सोर्स कोड मुझे देखना पड़ेगा, इसका भी सोर्स कोड देखना पड़ेगा, नहीं इसके अंदर भी कुछ नहीं है। तो सोर्स कोड के अंदर हमें कुछ नहीं है, हमने एनमैप चला लिया, पता चल गया कि पोर्ट नंबर 22 ओपन है जो कि एस एस एच है, यानी कि सिक्योर शेल है। और यहाँ पे पोर्ट 80 ओपन है, मतलब कि हमारी H T T P website है, एच टी टी पी एस नहीं है, एच टी टी पी है। अब हमें दो पोर्ट को लेके चलना है, बेसिकली 22 को हम पहले एक्सप्लॉइट करके देखेंगे क्या एक्सप्लॉइट हो सकता है, फिर 80 के बारे में जानेंगे। तो 22 बेसिकली क्या होता है, आपको लॉगिन करने में मदद करता है और लॉगिन करने के बाद उसके अंदर आप जा सकते हो। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं सबसे पहले डायरेक्टरीज फाइंड कर लेता हूँ क्योंकि हमारे पास डायरेक्टरी फाइंड करना है। डर्बी मैं यूज़ करता हूँ और डर्बी मैंने यूज़ कर लिया, इसको मैं यू आर एल को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, देखते हैं हमारे पास कितने यू आर एल्स आते हैं। भाई सबसे पहला इंपॉर्टेंट काम जो होता है वो आपका बेसिकली ये होता है कि आप इनुमरेशन करें, इंफॉर्मेशन गैदरिंग करें, जितना इंफॉर्मेशन आप निकाल सकते हैं उतनी इंफॉर्मेशन निकालें। क्योंकि अगर आप 10 दिन का हैक कर रहे हो, मतलब 10 दिन में अगर आप हैक कर ले रहे हो, तो मैं गारंटी देता हूँ उसके अंदर 7 डेज़ का आपको इन, इंफॉर्मेशन गैदरिंग होगी। बेसिकली सेवन टू सिक्स to seven या एट डेज़ की आपकी इंफॉर्मेशन गैदरिंग होगी। आप 2 दिन के अंदर वो हैक कंप्लीट कर लेते हो, पर आप अगर द-, 7 दिन अगर इंफॉर्मेशन गैदरिंग को देते हो तो वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट। तो मैं हमेशा ही कहता हूँ, अगर EthicalHacking का कोई कोर्स कर रहे हो या फिर कोई भी कुछ भी काम कर रहे हो, information gathering is must important, क्योंकि वो आपका 70% तक कवर अप करती है। तो यहाँ पे हम इसको स्कैन होने देखते हैं क्योंकि यार बहुत बड़ी वर्ड लिस्ट है। देखो यहाँ पे मैंने सिंपल से क्या किया, डायरेक्टरी, डायरेक्टरी बस्टर लिखा, उसके बाद मैंने आईपी दे दी कि इस आईपी पर डायरेक्टरीज फाइंड करनी है। अब हमें इसने बता दिया कि डायरेक्ट डार्क आपका डर्बी जो है वो यूज़ चल रहा है बाय द डार्क रावर, इनको क्रेडिट जाता है इसका पूरा। और स्टार्टिंग टाइम हमने 14 फरवरी रखा है, यानी कि हमारा ब्लैक डे और वैलेंटाइन डे जो आप कह सकते हैं। तो ये CTF हमने स्टार्ट किया एकदम वैलेंटाइन डे पे, यानी कि वैलेंटाइन डे से स्टार्ट किया हमने ये CTF। और आप देख सकते हैं आज ब्लैक डे भी है, जो शहीदों को सब लोग नमन कर रहे हैं।
हमारे अंदर पहले से ही देशभक्ति है, हम एक दिन का स्टेटस नहीं लगाएंगे कि एक दिन से हम बना, बन जाए कि शहीद दिवस हम मना रहे हैं। हम अंदर से ही दिल से ही आर्मी को प्यार करते हैं पहले से ही, एक दिन के लिए हमें दिखावा करने की ज़रूरत नहीं। तो यहाँ देख लीजिए हमारे पास एक डायरेक्टरी मिली है हमें, जैसे कि ये एक एडमिन की डायरेक्टरी है। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और देखता हूँ एडमिन में हमें क्या मिलता है। तो यहाँ पे admin dot P H P मिला हुआ है, मतलब admin dot P H P. इस पर देखते हैं क्या मिलता है हमें। खाली है यार ये तो, <laughs> मजाक कर रहे हैं क्या ये लोग? सोर्स कोड में भी कुछ नहीं, बस एक छोटा सा पी एच पी बना के छोड़ दिया है, खाली दे रखा है ये पूरा। क्या पता एडमिन इसके अंदर ही कुछ हो। तो मैं एक दूसरा टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे डर्बी लिख लेता हूँ, डर्बी, और मैं यूआरएल देता हूँ एडमिन का, क्योंकि एडमिन के अंदर भी क्या पता कई सारे यूआरएल छुपे हों, हो सकता है ना। तो हम एडमिन के अंदर भी देखते हैं कितने रिपोजिटरी, कितने मतलब डायरेक्टरीज फाइंड करता है ये। बेसिकली क्या होता है ना, जैसे कि आपके एडमिन है, एडमिन के बाद भी आपको डायरेक्टरीज मिलेंगी, हो सकता है, और उसके बाद आपको क्या पता कुछ मिल जाए, ऐसी चीज़ मिल जाए जो आपको यूज़ करने में मदद करे। तो देखते हैं और क्या हो सकता है। I don't know ये क्यों बंद हो गया, मैं इसको दोबारा से स्टार्ट करता हूँ। पहले तो मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ। इसने बंद कर दिया या फिर मेरे से ही दब गया है कुछ, तो मैं दोबारा से स्टार्ट कर देता हूँ। थोड़ा सा मैं इसको फास्ट कर दूंगा वीडियो को, क्योंकि आपको पता चले कि कहाँ से ये चल रहा है। अब पहले ये देख लो, यहाँ पे हमारा जो हमने एच टी टी पी जो हमने दिया था U R L, U R L इस बेस पे इसने किया है, और वर्ड लिस्ट आपने ये सेलेक्ट किया, ये कॉमन वर्ड लिस्ट है। अगर आप फाइल में जाओगे, जैसे कि अगर मैं जाऊँ यहाँ पे फाइल में सिस्टम में, और यहाँ पर जाऊँ यूज़र्स में, और इसमें जाऊँ शेयर में, और इसमें वर्ड लिस्ट को ढूंढूँ, वर्ड लिस्ट डब्लू कहाँ है, ये रही वर्ड लिस्ट। वर्ड लिस्ट में आ गया मैं। अब यहाँ पे मुझे क्या मिल रहा है, डायरेक्टरी बस्टर और डायरेक्ट डर्बी। मैंने common dot T X T लिया और इस, इस टी एक्स टी से इसने सारी मतलब फाइलें निकालने की कोशिश करी है। तो बहुत अच्छी बात है, इसने यहाँ से लिया है। आप चाहो तो कुछ और भी टी एक्स टी फाइल दे सकते हो, जैसे कि रॉक्यू दे सकते हो। रॉक्यू में क्या है देख लेते हैं एक मिनट। ये बहुत बड़ी फाइल लग रही है मुझे, इसको नहीं खोलेंगे, इसको बंद करेंगे। तो हम देख लेते हैं हमारे पास क्या क्या आता है। तो यहाँ देखो हमने इस, इसने हमें क्या किया, पी एड, एडमिन का दिया रखा फाइनल, और admin dot P H P इसने ये भी स्कैन करके दिया है हमें, और इसमें कोड भी दे रखा है हमें कि 200 है कोड, जो हमने पहले स्कैन किया था एडमिन का, तो उसने वो 200 कोड दिया हुआ है कि 200 कोड में मतलब ये है कि आपकी Website चल रही है। तो मैं दूसरा टर्मिनल देख लेता हूँ। तो हमारा अभी ये पहला ही टर्मिनल हमारे एडमिन निकाल के दिया है, एडमिन मतलब हमें मिल रहा है। अब देख लेते हैं क्या क्या और मिल सकता है इसके बेसिस पे।
तो देखिए यहाँ पे एक हमें सेकंड डायरेक्टरी भी इसने फाइंड कर ली है बुलमा की। तो चेक करते हैं इसके अंदर क्या है। बेसिकली हमें तो अभी आइडिया नहीं है। इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से और अपने मोजिला फायरफॉक्स में इसको ओपन करता हूँ। हमें एक दूसरी डायरेक्टरी मिली है, इसके अंदर क्या पता इसके अंदर एक डायरेक्टरी के अंदर दूसरी डायरेक्टरी हो और कुछ हमें ऐसी खुफिया बातें मिल जाए। तो आप देख सकते हैं हमें एक फाइल मिली है हा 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 डॉट डब्ल्यू ए वी। अगर आपको नहीं पता है डब्ल्यू ए वी क्या है तो ये एक ऑडियो फाइल है। यहाँ देखो, यहाँ पे ऑडियो आपको दिख रही होगी, ऑडियो फाइल है, इसको आप सेव कर सकते हो। सेव करते हैं हम, देखते हैं कहाँ पे वो फाइल हमारी गई है। तो फाइल मैनेजर में जाते हैं हम सिंपल से और इसमें चेक करते हैं, डाउनलोड में गई होगी। तो ये रही हमारे पास। अब इसको हम सुन के देखते हैं कि हमें क्या मिल रहा है। ओह वाह, क्या गाना है, बढ़िया। <laughs> इसके अंदर इतना मस्त गाना है क्या बताऊँ, समझ ही नहीं आ रहा है। <laughs> ओके ओके ओके, तो हमें कुछ गाना मिला है। तो गाना मतलब कुछ हो सकता है इसके अंदर खुफिया चीज़ें। तो हम यहाँ पे एक चीज़ लिखते हैं, ऑडियो डिकोडर। देखते हैं हमें क्या ऑडियो डिकोडर मिलता है। Morse adapter audio decoder, Morse code audio decoder. Okay, online भी लिख देता हूँ मैं यहाँ पे। चलो इसको मैं ओपन करके देख लेता हूँ। ओके, तो हमारे सामने एक Website आई है नॉर्मल सी, और दूसरी भी एक Website देख लेते हैं, क्योंकि एक Website पे हमें अंधाधुन नहीं करना है, मतलब विश्वास नहीं करना है अंधाधुन। तो दूसरी Website भी चेक कर लेते हैं, क्या पता अच्छी हो। और उस पर भी अगर दोनों पे एक्यूरेसी मिल रही है, दोनों के अगर हमें आ, जो हैश वैल्यू है दोनों के अगर सेम है तब तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस पर एक ऑप्शन रहेगा अपलोड का, सो मैं अपलोड कर लेता हूँ।
तो फाइल ये मैंने यहाँ अपलोड कर ली है और फाइल नेम अपलोड हो रहा है, देखें क्या पता हो गया। हाँ, तो इसने अपलोड हो गया। हाँ हाँ, पहले ही इसने हाँ हाँ कर दिया, मतलब हंस रहा है बहुत अच्छे से। ओके ओके, आ, मैं इस पर डिकोड ऑडियो करता हूँ। ओके, नहीं यहाँ पे, यहाँ पे पेस्ट कैसे करूँगा मैं डिकोड को? तो यहाँ तो मैं ऑडियो डाल ही नहीं पाऊँगा, पता नहीं कैसे कर रखा है इसको। हाँ, इसको मैं उठा के यहाँ पे लेके आऊँ और यहाँ डालूँ तो आएगा नहीं आएगा, मतलब इस Website पे तो नहीं चल रहा है काम। ठीक है, तो हम एक ही Website ले लेते हैं और इसको क्या करना, प्ले करना है कि क्लियर मैसेज करना है। क्लियर तो है ही है। और इसके नीचे कुछ लेंथ आ रही है, देखते हैं, प्ले करके देखते हैं पहले तो हम क्या क्या होता है। बस ख़त्म। नहीं नहीं नहीं, चल रहा है, चल रहा है। आई थिंक ऑडियो ख़त्म हो गई है। अ, इसके अंदर कुछ फाइलें मिली हैं, एक यूज़र, ट्रंक्स और password users. Okay okay okay, मतलब यूज़र एंड पासवर्ड इसमें छुपा हुआ था इस ऑडियो में। कमाल की बात है, अपनी तरफ से तालियां बजाने लग जाओ कि बहुत सारी चीज़ मिली है। अ, अब हम देखते हैं क्या क्या है हमारे पास। अब और सारी हमें इमेजेस मिल रही हैं, तो एक और टर्मिनल देख लेते हैं, क्या पता कुछ हो या ना हो।
तो हम टर्मिनल ओपन कर लेते हैं और मोश है हमारा, और ये हमने टर्मिनल। अब आपको पता होगा जब हमने पहले इंफॉर्मेशन गैदरिंग करी थी, एन मैप किया था, तो वहाँ पे हमें एक एस एस एच का प्रोटोकॉल जो हमें यूज़ कर रहे थे, मतलब 22 पोर्ट नंबर था और वो एस एस एच प्रोटोकॉल यूज़ हो रहा था, मतलब कि लॉगिन के लिए। तो क्या पता हम ये आईडी पासवर्ड डाल के देखें, हो सकता है क्या, हो सकता है ये लॉगिन हो सकता है, I don't know. T R U N K S trunks था एट द रेट, और उसकी Website की जो मतलब आईपी थी, तो हमें ये आईपी मिली है। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ सिंपल से, simple control shift, okay control C copy shift कर दिया मैंने गलती से, आदत सी हो गई है ना ऐसे कुछ जीने में। ठीक है, तो हमने वो आईपी यहाँ पेस्ट कर देते हैं। एक सेकेंड, आईपी सिर्फ आईपी डालनी है, एचटीटीपी नहीं डालना है। ठीक है, अब ये हमसे पासवर्ड पूछेगा और यस करने के, अच्छा यस करने के लिए नहीं पूछा, सिर्फ पासवर्ड पूछा है। पासवर्ड हमारा क्या था यार, U S three R. S को हम डॉलर सिग्नल से करते हैं, ठीक है, इसको मैं कर लेता हूँ U dollar three R, enter करता हूँ। ओ वाओ वाओ ग्रेट, मतलब हम उसके अंदर लॉगिन हो चुके हैं, बहुत बहुत सही। और इसके अंदर अब क्या करना है, हमें एल एस करना है। एल एस करके देख लेते हैं क्या है। Local dot T x T है, कैट कर लेते हैं local dot T x T में क्या मिलता है। एक फाइल मिली है local dot T x T की, इसके अंदर कुछ ना कुछ हैश वैल्यू होगी, तो गारंटी इसके अंदर हैश वैल्यू है। ये रहा, आपको फ्लैग मिल गया है। मैंने आपको कहा था एक डिकोड फाइल, इनकोड फाइल मिलती है आपको, जैसे कि हैश वैल्यू कुछ मिल गई, तो हमें एक हैश वैल्यू मिल चुकी है, तो बहुत सही है, हमने हैश वैल्यू ढूंढ ली है। बेसिकली जो ये हैश वैल्यू होती है वो local dot T x T में नहीं होती है, वो रूट में हो सकती है, root dot T x T या फिर user dot T x T या पासवर्ड डॉट टी एक्स टी, कोई भी फाइल में हो सकती है, तो आप उसको चेक कर सकते हो। मैं बेसिकली क्या करता हूँ, एक डायरेक्टरी पीछे आके देखता हूँ क्या इसके अंदर और कोई माजरा तो नहीं है। एल एस में ट्रंक्स, ठीक है, सी डी एक डायरेक्टरी और पीछे आके देखता हूँ, होम डायरेक्टरी में था ही, ओके एल एस करता हूँ। यहाँ पे हमें मतलब सही डायरेक्टरी मिलती है। रूट, रूट की डायरेक्टरी हम देख सकते हैं, तो हम सी डी रूट करते हैं, R W T root, permission denied, okay तो हमें परमिशन नहीं है। Slash bin slash bash slash C D R W T, okay नहीं, तो हमारा हमें ये पता चल गया कि हमें एक डायरेक्टरी मिली है, तो ग्रेट, हमने वो लोकल फाइल ढूंढ ली है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस आप लोगों को भी, आप लोगों ने इतना सब वेट किया और इतना सब देखा। तो ये हमारा हैक हो चुका है कंप्लीट। अब हमें डायरेक्टरी ब्रूट फोर्सिंग की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे हमें वैसे भी बहुत बड़ी लिस्ट ये यूज़ करेगा, तो अच्छी बात है, हमें डायरेक्टरीज मिल गई हैं और बहुत सही है। अगर इसमें लॉगिन का कोई पेज होगा तो आप लॉगिन कर सकते हैं।
ठीक है, तो ये बहुत सही चीज़ है और एक नई चीज़ आपको सीखने को मिली है कि एक, एक ऑडियो फाइल को आप डिकोड कर रहे हैं, तो ये भी बहुत सही है। मैं एक बार लॉगिन का देख लेता हूँ, चेक कर लेता हूँ लॉगिन कुछ है कि नहीं है। नहीं है, हो सकता है कुछ और हो, लॉगिन्स हो या फिर कुछ भी हो सकता है, अपलोड लॉगिन्स हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। ऐसे ही CTFs आते रहेंगे, बहुत अच्छे अच्छे CTFs आते रहेंगे, आप समझ जाओ कितना तगड़े CTFs आएंगे। अब easy level, intermediate level, hard level सब कुछ सिखाने वाले हैं और सब कुछ फ्री है। बेसिकली बात यह है सब कुछ फ्री है, कोई सब्सक्रिप्शन का पैसा नहीं है, कोई भी टीचिंग का पैसा नहीं है, कोई भी इंस्टीट्यूट का पैसा नहीं है। बस एक चीज़ का आपको पैसा लगेगा, वो सब्सक्राइब बटन पे ना उंगली लगा देना प्लीज़, उसे ना आपको बस सब्सक्राइब करना है, उसका पैसा भी नहीं लगेगा। बस उस रेड बटन को ना ग्रे कर देना कैसे भी, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि आपको पता है हमने वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिया है। इसके लिए आप सबको बहुत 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 दिल से thank you है यार, बहुत दिल से thank you है कि आप लोगों ने वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट किए। और आंखों से आंसू निकल गए मेरे। Thank you यार आप लोगों का, इतना सब्सक्राइब किया आप लोगों ने, अच्छा रिस्पॉन्स है। तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, good bye, tata, take care.